गुद्मॉर्णिंग स्टूडेंट टोडे वी अर गुइंग तूटर टोपिक इस ग्रेंड पास टॉई इसका मतलब क्या होता है दादा जी का खिलावना फर्स्ट यू सी इन दा पिक्चर वन स्मॉल बॉई देखो छोटा सा बच्चा है इस पिक्चर में वो क्या बोल रहा है इस बच्ची का नाम क्या है सैमी तो बोलता है सैमी मैं अपने खिलावनों से बोर हो गया हूँ अब मैं क्या करूँ तो ये बच्ची क्या बोलती है एसा ये बोलती है फिर ये बच्ची क्या बोलती है फिर वो बोलती है जब वो छोटे थे तो खिलोने का यूज करते थे जब वो छोटे थे तो खिलोना खेलते थे and they can teach us some of the games that played या फिर वो हमको ऐसा चीज़ पढ़ा सकते हैं, सिखा सकते हैं जो चीज़ वो बच्पन में खेलते थे उस खेल के बारे में हमको कुछ जानकारी मिलेगी just like once grandpa taught him मतलब जैसे की once के जो grandpa है दादजी वो उसको बताते हैं अब next हम लोग chapter स्टार्ट करेंगे बच्चों उसमें देखेंगे किसके बारे में ये दिया गया है दादजी के बारे में किसके दादजी है वो देखेंगे ओके once come home once क्या किया घर आया he looks for his mother और वो अपने मम्मी को देखने लगा but it is his grandfather who greet him मतलब वहाँ पे कौन थे उसके मम्मी नहीं थी लेकिन उसके grandfather थे उसके दादजी थे जो उसको देख रहे थे grandpa where is mom फिर वो क्या बोलता दादजी मम्मी कहा है once ask कौन पूसता है once पूसता है अपने दादजी से फिर क्या बोलता है once your mother is at her new job फिर दादजी क्या बोलते है once तुम्हारी मम्मी नए job के लिए गई है नए काम के लिए गई है फिर grandpa replied फिर दादजी बोलते है don't you remember तुमको याद नहीं ऐसा बोलते है I am going to take care of you after school from now on और दादजी क्या बोलते है आज से मैं तुम्हारा देख भाल करूंगा जब भी तुम स्कूल से घर आओगे तो ऐसा बोलते है किसको बोलते है once को बोलते है I just want to watch TV मैं तुम्हारे साथ बैट की TV देखूंगा once क्या बोलते है he tries not to show it but he is sad he missed his mother once क्या बोलता है once बहुत उदास था और एकदम परिशान था लेकिन वह अपने दादा जी को नहीं दिखा रहा था वैसे कि वह उदास या परिशान है क्यों क्योंकि वह अपनी मम्मी को miss कर रहा था याद कर रहा था would you like to play with me ऐसा कौन बोलता है कि क्या तुम मेरे साथ खेलोगे grandpa ask कौन बोलता है उसके दादा जी बोलते हैं उसको आइडिया तो फिर उसके grandpa once क्या बोलता है I have an idea मेरे पास एक idea है grandpa replies फिर grandpa reply करते हैं वो answer देते हैं I have a few old album with me फिर बोलते हैं कि मेरे पास पुरानी album है पहले कि मेरी उसको हम लोग देखेंगे बोलते हैं album मतलब समझ रहे हो ना जिसमें हम लोग फोटो रखते हैं they have some photographs of me when I was your age उसमें मेरे कुछ photograph है जब मैं तुम्हारे एज का था तुम्हारे जैसे चोटा बच्चा था तब का कुछ-कुछ photograph है ऐसा बोलते हैं we can look at them हम लोग उसको साथ में बैठ के देखेंगे ऐसा बोलते हैं उसके दादा जी फिर क्या बोलते है वंश and grandpa start looking at the photograph वंश और उसके दादा जी क्या करते हैं फोटो देखना start करते हैं उन लोग फोटो देखते हैं किसका फोटो देखते हैं उसके दादा जी के बच्चपन का फोटो वंश is still missing his mother notice something फिर उसके बाद वो वंश कुछ notice किया कुछ याद करने लगा grandpa what is that he asked फिर दादा जी को बोलता है दादा जी ये क्या है वो पूछता है अपने दादा जी से that is a spinning top फिर उसके दादा जी क्या बोलते हैं ये तो spinning top है spinning top का मतलब क्या होता है हम लोग जो वो लट्टू चलाते हैं बच्पन में गाओं में लट्टू चलाते थे उसको बोलता है spinning top I used to play with it तो फिर वो बोलते हैं कि मैं इसको खेलने के लिए इसके इस्तमाल करता था I still have one फिर वो बोलते हैं कि मेरे पास एक है grandpa give a spinning top to once फिर grandpa उसके दादा जी वो लट्टू लेके आते हैं और किसको देते हैं once को देते हैं I shall show you how to use it फिर उसके दादा जी बोलते हैं इसको कैसे use करते हैं ये मैं तुमको बताता हूँ ऐसा बोलते हैं फिर he says smiling फिर वो क्या करने रगते हैं फिर उसके दादा जी और वांच दोनों क्या करते हैं कुछ घंटे तक उससे खेलते रहते हैं फिर you are really good at it Grandpa says फिर Grandpa क्या बोलते हैं तुम बहुत अच्छा खेल रहे हो तुम बहुत अच्छे हो रही ये बहुत गुड हो ऐसा बोलते हैं I could teach you other games too फिर उसके दादा जी बोलते हैं मैं आपको और दूसरे games के बारे में बताऊंगा That would be great वो भी बहुत अच्छे हैं वर्ष बोलता है Can you take care of me everyday after school फिर वा वर्ष बोलता है अपने दादा जी को दादा जी जब भी मैं स्कूल से आऊंगा तो आप मेरा ध्याद रख सकते हो फिर Grandpa brings I think I can he says फिर Grandpa बोलते हैं उसके दादा जी क्या बोलते हैं हाँ जरूर मैं ऐसा कर सकता हूँ ऐसा बोलते हैं और उसके दादाची क्या हो जाते हैं एकदम खुश हो जाते हैं अप लोग ये चैप्टर समझ माया न अब हम लोग ये एक्सरसाइस में आपको नेक्स्ट क्लास में दूंगी